Hello parents and welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे बच्चों को खाना खिलाने के बारे में। आजकल बच्चों को खाना खिलाना एक बहुत बड़ा टास्क है, एक महायुद्ध है। तो इसीलिए आज हम कुछ ऐसी मिस्टेक के बारे में बात करेंगे जो शायद हम करते हैं बच्चों को खाना खिलाते समय, जिस वजह से आजकल बच्चों का खाने की तरफ कोई इंटरेस्ट ही नहीं रहता है। शायद हम ऐसे कुछ गलतियां करते हैं बच्चों को खाना खिलाते समय जिस वजह से बच्चे आजकल खाना ही खाना नहीं चाहते हैं। तो ऐसे ही कुछ गलती या मिस्टेक के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे जो हम पेरेंट्स करते हैं बच्चों को खाना खिलाते समय। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है, बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। पसंद आने पर लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को SBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो, सबसे पहली जो गलती है जो शायद हम करते हैं बच्चों को खाना खिलाते समय या तो फिर जब बच्चा खाना खा रहा है उस समय, वो ये है कि हम बच्चों को फ्रीडम नहीं देते हैं। मतलब बच्चा कैसे खाना खा रहा है या बच्चे को कैसे खाना खिलाना चाहिए या कैसे खाना खाना चाहिए, ये हम डिसाइड करते हैं। बच्चों को वो फ्रीडम हम नहीं देते हैं। ऐसे मत खाओ, वो मत करो, ये क्यों किया, अरे इसको इसके साथ खाना था, ये क्यों फेंक दिया, ये खाना होता है। ऐसी चीज़ें हम बच्चों को यूजुअली बोलते हैं। ऐसे बार-बार हम बच्चों को टोकते हैं जब वो खाना खाता है, जिस वजह से उसका खाने की तरफ कोई इंटरेस्ट ही नहीं रहता है, उसका मन उब जाता है खाना खाने से। तो इसलिए बच्चों को थोड़ा बहुत फ्रीडम देना चाहिए जब बच्चा खाना खा रहा है तब, और जब आप बच्चों को खिला रहे हैं तब भी। तो वो फ्रीडम बच्चों को चाहिए होता है जो हम शायद नहीं देते हैं बच्चों को खाना खाते समय, जिस वजह से बच्चे का खाने की तरफ कोई इंटरेस्ट ही नहीं रहता है। और वैसे भी हम बच्चों को जोर ज़बरदस्ती से खाना खिलाते हैं और जो चीज़ हम बच्चों को जोर दे के करते हैं या जोर ज़बरदस्ती से करते हैं वो काम बच्चे नहीं करना चाहते हैं। और आजकल ऐसा हो गया है कि हम बच्चों को जोर ज़बरदस्ती ही खाना खिलाते हैं, उनके खाने की तरफ कोई इंटरेस्ट ही नहीं रहता है, हम ही जोर दे के उनको ज़बरदस्ती खाना खिलाते हैं। तो हमें जोर ज़बरदस्ती नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ हम जोर ज़बरदस्ती बच्चे से करवाते हैं वो काम बच्चे नहीं करना चाहते हैं। तो इसीलिए हमें थोड़ा बहुत बच्चों को फ्रीडम देना चाहिए, जोर ज़बरदस्ती बच्चों को खाना खिलाना नहीं चाहिए। जब बच्चा खाना खाने बैठा है या जब बच्चा खाना खा रहा है तब उसको उसके जैसा ही खाना खाने देना चाहिए। ये मत करो, वो मत करो, अगर हम नहीं बोलेंगे तो शायद बच्चे का खाने की तरफ इंटरेस्ट बढ़ेगा और शायद बच्चा खाना खा लेगा। तो ये गलती हम पेरेंट्स शायद करते हैं बच्चों को खाना खिलाते समय या बच्चा जब खाना खा रहा है उस समय, कि हम उसको फ्रीडम नहीं देते हैं, वो अपनी मनमर्जी से नहीं खा सकता है, हम उसको हमेशा टोकते रहते हैं, ये मत करो, वो मत करो, ऐसा करके। तो अगर हम ये नहीं करेंगे शायद आपका बच्चा खाने की तरफ इंटरेस्टेड होगा और शायद वो खाना खा भी ले। दूसरी जो गलती हम शायद करते हैं वो ये है कि हर रोज़ एक ही टाइम पे हम बच्चों को खाना नहीं देते हैं या नहीं खिलाते हैं। मैंने हमेशा से ही यही कहा है कि बच्चों के लिए एक रूटीन होना चाहिए, जहाँ पे उसको पता होना चाहिए कि ये उसका खेलने का टाइम है, ये खाने का टाइम है, ये पढ़ने का टाइम है। तो जब उसका खाने का टाइम है उस टाइम पे जब उसको आप खाना देंगे तो उसको पता होगा कि ये मेरा खाने का टाइम है और वो नखरा भी नहीं करेगा, वो खाना खा भी लेगा। तो एक रूटीन आपको ज़रूर सेट करना चाहिए बच्चों के लिए और हर रोज़ उसी टाइम पे बच्चों को खाना देना चाहिए या खाना खिलाना चाहिए, ताकि उसको भी पता हो कि ये उसका खाने का टाइम है और वो खा भी लेगा।
तो इसीलिए हर रोज़ एक ही टाइम पे बच्चों को खाना दीजिए या खाना खिलाइए ताकि उसको पता रहे कि ये उसका खाने का टाइम है। इसीलिए एक रूटीन ज़रूर सेट कीजिए अपने बच्चे के लिए, जो कि बहुत ज़रूरी है खाना खिलाने के लिए भी। एक और गलती है जो हम पेरेंट्स यूजुअली करते हैं कि हम बच्चों को हेल्दी खाना खिलाने के लिए अनहेल्दी चीज़ों का प्रलोभन दिखाते हैं, जो कि बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। मतलब ऐसा होता है ना कि हम बोलते हैं कि तुम ये सूप पी लो तो तुम्हें चॉकलेट मिलेगा, तो ऐसा हम यूजुअली पेरेंट्स करते हैं ताकि बच्चा खा ले, बट इससे क्या होता है कि ये उल्टा पड़ जाता है। बच्चे जो है वो अपने दिमाग में सेट कर लेते हैं कि अगर मैं ये बोलूँगा कि मुझे ये नहीं खाना है तो मुझे वो चीज़ मिलेगी जो मुझे पसंद है। देखना आप एक या दो दिन ऐसा बोल के देखो कि तुम सूप पी लो या फिर तुम ये हेल्दी चीज़ खा लो तुम्हें चॉकलेट मिलेगा, तो देखना बच्चा यही करेगा। तो बच्चे क्या करते हैं कि उनके दिमाग में सेट हो जाता है कि मुझे अगर, मैं अगर बोलूँगा कि मुझको ये नहीं खाना है तो मुझे ये चीज़ मिलेगा, तो उनके दिमाग में ऐसा सेट हो जाने पर वो हर रोज़ यही करते हैं। देखना एक या दो दिन अगर आप ऐसा करेंगे कि उसको बोलेंगे कि तुम ये सूप पी लो तुम्हें चॉकलेट मिलेगा, वो हर रोज़ यही करेगा, उसको नहीं खाना है, मुझे नहीं खाना है, मुझे नहीं खाना है। जब तक आप नहीं बोलेंगे कि तुम्हें चॉकलेट मिलेगा, वो यही बोलता रहेगा कि मुझे नहीं खाना है। तो ये एक बहुत बड़ी गलती है जो हमें नहीं करना चाहिए। कोई भी हेल्दी चीज़ खिलाने के लिए हमें अनहेल्दी चीज़ों का प्रलोभन बच्चों को नहीं दिखाना चाहिए। उल्टा आप ये कर सकते हो कि जो चीज़ आप उसको खिलाना चाहते हो उस चीज़ के बारे में आप बच्चों को डिटेल में समझा सकते हो कि ये कितना हेल्दी है और ये क्यों खाना चाहिए, इसको खाने से क्या होता है। अगर बच्चे को आप ये समझा देंगे तो शायद आपका बच्चा खा ले। इसके अलावा आजकल एक और गलती है जो हम पेरेंट्स करते हैं, वो ये है कि बच्चों को हम पेस्ट करके या ब्लेंड करके खाना खिलाते हैं, जो कि बिल्कुल भी सही बात नहीं है। इससे बच्चे च्यू करना नहीं सीखते हैं। जब हम आफ्टर सिक्स मंथ बच्चों को खाना देते हैं, सॉलिड खाना देते हैं, तब वो सेमी सॉलिड फॉर्म में होता है, बट उसको ना बिल्कुल पेस्ट करके नहीं देना चाहिए। हाँ, हाथ में आप बिल्कुल मैश करके दीजिए, बट उसमें थोड़ा सा थोड़ा सा कुछ होना चाहिए, थोड़ा सा टेक्सचर होना चाहिए जो बच्चे के मुंह में जाए और उसको वो च्यू करने की कोशिश करे। बट अगर उसमें कुछ भी नहीं रहेगा, बिल्कुल ब्लेंड करके आप देंगे तो वो बिल्कुल उसके गले में जाएगा और वो पेट में चला जाएगा, वो च्यू करने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करेगा। इससे बाद में बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, तब बच्चा क्या करेगा, च्यू करके खाना खाना ही नहीं चाहेगा। तो इसीलिए ब्लेंड करके या पेस्ट करके खाना बिल्कुल भी नहीं खिलाना चाहिए बच्चों को। थोड़ा बहुत उसमें कुछ होना चाहिए ताकि बच्चे च्यू करना सीखे। और आजकल हम पेरेंट्स की बहुत बड़ी एक गलती है कि बच्चों को टीवी या फ़ोन दिखा के हम खाना खिलाते हैं। इसके अलावा बच्चे खाना भी नहीं चाहते हैं और ये गलती हम दोहराते ही रहते हैं। बट ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। बच्चों को टीवी या फ़ोन दिखा के बिल्कुल भी खाना खिलाना नहीं चाहिए। इससे क्या होता है कि बच्चे का मन उधर रहता है और आप खाना खिलाए जा रहे हो, बच्चे को कोई मतलब परवाह ही नहीं रहता है कि वो क्या खा रहा है, क्यों खा रहा है, बस वो टीवी की तरफ देखता रहता है। उसका ध्यान पूरा टीवी की तरफ या फ़ोन की तरफ होता है, खाना खाने की तरफ उसका बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहता है।
तो बच्चों को कभी भी खाना खिलाते समय टीवी या फ़ोन नहीं दिखाना चाहिए। मैं बोलूँगी कि बेस्ट उपाय है कि आप बच्चों को स्टोरीज सुना के खाना खिलाइए, ताकि बच्चा खाने की तरफ भी इंटरेस्टेड हो, उसको पता भी चले कि वो क्या खा रहा है, कितना उसको खाना खाना चाहिए, ये भी उसको पता चलेगा। अगर आप टीवी की तरफ देख के खाना खिलाएंगे तो उसको पता भी नहीं चलता है कि वो कितना खा रहा है या उसको खाना इतना चाहिए भी या नहीं। तो आप स्टोरीज सुना के, गाना सुना के या फिर जो आप खिला रहे हो उसी बारे में बोल बोल के बच्चे को खिला सकते हैं टीवी या फ़ोन की वजह। बच्चों को टीवी या फ़ोन दिखा के कभी भी खाना नहीं खिलाना चाहिए, ये एक बहुत बड़ी गलती है। इसके अलावा हम बच्चों को स्नैक्स टाइम पे अनहेल्दी स्नैक्स देते हैं या तो फिर ज़्यादा स्नैक्स खिला देते हैं, जिस वजह से वो मेन खाना नहीं चाहते हैं, मेन खाना खाना ही नहीं चाहते हैं, उनका भूख ही मिट जाता है। ज़्यादा स्नैक्स खाने की वजह से या अनहेल्दी स्नैक्स खाने की वजह से उनका भूख मर जाता है और मेन खाना बच्चे नहीं खाना चाहते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी गलती है जो हम पेरेंट्स करते हैं। अनहेल्दी स्नैक्स मीन्स हम बच्चों को स्नैक्स टाइम पे चिप्स वगैरह या आ, हम बिस्किट वगैरह दे देते हैं, जिस वजह से उनका पूरा भूख मर जाता है और हम मेन जब खाना खिलाने जाते हैं तब बच्चे खाना नहीं चाहते हैं। या तो फिर हम दो एक घंटे में बच्चों को कुछ ना कुछ खिलाते रहते हैं, जिस वजह से उनका पेट भरा हुआ रहता है और बच्चा जो है वो मेन खाना नहीं खाना चाहता है। तो इसीलिए हमें स्नैक्स सोच समझ के बच्चों को देना चाहिए ताकि बच्चे का पूरा पेट भी ना भरे और उनके लिए हेल्दी भी हो। एक और गलती जो शायद हम पेरेंट्स करते हैं बच्चों को खाना खिलाते समय, हम बच्चों को प्लेट में ज़्यादा खाना दे देते हैं और फोर्स करते हैं कि पूरा खाना उसको ख़त्म करना पड़ेगा। और इससे क्या होता है कि बच्चे के मन में डर पैदा हो जाता है, उसका पेट भर जाता है, फिर भी वो बेचारा खाना लेके बैठा रहता है और हम उसको डांटते हैं ऊपर से कि तुमने खाना नहीं खाया, अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। ऐसा मैं भी शायद करती हूँ, इसीलिए मुझे ये फीलिंग्स हो रहा है कि शायद मैं भी अपनी बेटी को ज़्यादा खाना दे देती हूँ और उसको फोर्स करती हूँ कि उसको खाना ख़त्म करना है। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। अगर बच्चे का पेट भर गया है तो उसको फोर्स नहीं करना चाहिए ज़्यादा खाना खाने के लिए। इससे क्या होता है कि बच्चे का मन उब जाता है खाने की तरफ, वो खाना देख के ही डरने लग जाता है कि अगर मैं खाना ख़त्म नहीं कर पाया तो मुझे जो मेरे माँ या पापा है वो बहुत डांटेंगे, तो इसलिए उनके मन में एक डर बैठ जाता है। तो प्लेट में आप खाना सर्व कीजिए, हो सके उतना ही सर्व कीजिए जितना आपका बच्चा खाए, और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो छोड़ दीजिए, जितना बच्चा खाया है उतना काफ़ी है। फोर्स करके पूरा खाना ख़त्म कराने की ज़रूरत नहीं है। बट हाँ, हर रोज़ बच्चे को खाना खिलाते समय या बच्चा जब खाना खा रहा है वो आपको पता चल ही जाता है कि आपका बच्चा कितना खाना खा सकता है, तो उतना ही खाना आप बच्चे को दीजिए और वो कोशिश कीजिए कि उतना खाना बच्चा ख़त्म करे। बहुत ज़्यादा खाना देने के बाद आप अगर फोर्स करेंगे कि वो पूरा खाना बच्चे को ख़त्म करना है तो बहुत मुश्किल हो जाता है बच्चों के लिए और बच्चे जो है वो डर भी जाता है। तो ये गलती भी हमें नहीं करनी चाहिए। और हर रोज़ एक ही तरह का बोरिंग खाना अगर आप बच्चे को सर्व करेंगे तो बच्चा कैसे खाना खाएगा? और ये गलती भी हम करते हैं, शायद अनजाना में ही सही, लेकिन ये गलती भी हम करते हैं कि हर रोज़ एक ही तरह का खाना बनाते हैं और बच्चे को सर्व करते हैं और बच्चा एक ही तरह का खाना खा के बोर हो जाता है और खाना नहीं चाहता है। हाँ, एक ही फूड आप बहुत सारे वे में बच्चे को सर्व कर सकते हैं।
अगर आप बच्चे को ओट्स खिलाना चाहते हैं तो ओट्स आप बहुत सारे फॉर्म में बच्चों को खिला सकते हैं, जो कि बहुत टेस्टी भी होगा बच्चों के लिए और हेल्दी भी होगा। या तो फिर आप दलिया अगर बच्चों को खिलाना चाहते हैं, राइस भी खिलाना चाहते हैं या कोई भी सब्जी अगर आप बच्चों को देना चाहते हैं तो बहुत सारे फॉर्म में बच्चों को दिया जा सकता है, जो कि उनके लिए बहुत हेल्दी भी होगा और टेस्टी भी होगा। आपको हर रोज़ एक ही तरह का बोरिंग खाना बच्चों को ना देके बहुत सारे वे में, एक ही खाना बहुत सारे वे में आपको बच्चों को सर्व करना चाहिए ताकि आपका बच्चा बोर ना हो, वो खाने की तरफ इंटरेस्टेड हो। देखना आपका बच्चा ज़रूर खाना खाएगा। और मैंने अपनी पाँच साल की मदरहुड की जर्नी में यही जाना है कि आपको पेशेंस चाहिए होता है हर एक चीज़ के लिए। बच्चों को खाना खिलाने के लिए भी आपको पेशेंस चाहिए होता है, इनफैक्ट बहुत ज़्यादा पेशेंस चाहिए होता है। कभी-कभी ऐसा लगता है जैसे क्यों मैं उसको खाना खिलाना हूँ, अगर उसको नहीं खाना है तो छोड़ देते हैं, भूखा रहे, ऐसा भी लगता है। बट ऐसा नहीं करना है, आपको पेशेंस रखना है और पेशेंस के साथ बच्चों को खाना खिलाना है, खाना खाना सिखाना भी है। और जैसा कि मैंने कहा कि मेरी मदरहुड की पाँच साल की जर्नी में मेरी बेटी को खाना खिलाते खिलाते शायद मैंने पीएचडी कर लिया है, क्योंकि पहले एक ऐसा दौर था जब मेरी बेटी को खाना खिलाने के लिए मुझे ढाई से तीन घंटे लग जाता था। उसके बाद वो थोड़ा सा दो घंटे में आया, डेढ़ घंटे में आया, एक घंटे में आया। अभी ऐसा हुआ है कि तीस से पैंतीस मिनट के अंदर मेरी बेटी खाना खा लेती है। तो एक पेशेंस के साथ अगर आप चलेंगे तो आपका बच्चा भी धीरे-धीरे इम्प्रूव करेगा और आप भी देखना कि आप अपने बच्चे को इजीली खाना खिला भी सकेंगे। तो आपको पेशेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मदरहुड की जर्नी में। And last but not the least, जो गलती है एज पेरेंट्स हम करते हैं वो ये है कि हम बच्चों को सॉलिड खाना देने के लिए शायद जल्दबाजी करते हैं। आफ्टर सिक्स मंथ हमें बच्चों को सॉलिड खाना देना है, बट तब सेमी सॉलिड देना होता है। और आफ्टर सिक्स मंथ आप बच्चे को हर एक चीज़ दे सकते हैं, ऐसा नहीं है। धीरे धीरे आपको एक एक चीज़ इंट्रोड्यूस करना होता है, उसके बाद थोड़ा ज़्यादा, उसके बाद थोड़ा ज़्यादा, एक दिन में एक चम्मच, फिर दो चम्मच, ऐसे करके हमें स्टेप बाय स्टेप जाना होता है। आप एक ही दिन में बच्चों को सब कुछ नहीं खिला सकते हैं, या तो फिर एक ही दिन में बच्चा खाना खाने भी लगेगा, ऐसा नहीं हो सकता है। आपको हर एक चीज़ पेशेंस के साथ धीरे-धीरे बच्चे को इंट्रोड्यूस करना है और बच्चा धीरे-धीरे वो चीज़ खाएगा भी। आपको धीरे-धीरे ही जाना चाहिए, जल्दबाजी नहीं करना चाहिए। एक ही बार में अगर आप अपने बच्चे को आफ्टर सिक्स मंथ सब कुछ खिलाने की कोशिश करेंगे, अगर आप ज़्यादा जल्दी करेंगे बच्चों के साथ खाना खिलाने के मामले में, तो बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, आपका बच्चा खाना बिल्कुल भी नहीं चाहेगा। तो इसीलिए बच्चों को सॉलिड खाना स्टार्ट करने के लिए जल्दी नहीं करना चाहिए, धीरे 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 आपको स्टेप बाय स्टेप जाना चाहिए ताकि आपका बच्चा जो है वो खाना खाए, खाने को देख के भाग ना जाए। तो बस आज के लिए इतना ही। यहाँ पे मैंने जो भी मिस्टेक मेंशन किया है शायद वो आप भी करते होंगे। अगर ये मिस्टेक आप नहीं करेंगे तो शायद आपका बच्चा भी खाने की तरफ इंटरेस्टेड होगा, आपको खाना लेके बच्चे के पीछे नहीं भागना पड़ेगा। तो ये गलतियाँ आप बिल्कुल भी मत कीजिए, बच्चे को खाना खाने दीजिए, खाने की तरफ इंटरेस्टेड होने दीजिए। तो आज के लिए इतना ही। I am sure कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
मेरे चैनल को SBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स तक पहुंचाइएगा। Thank you for watching.